अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा जीसीसी के जो कंट्रीज़ है और उनके जो सराउंडिंग अरबिक स्टेट्स हैं उसका आप लोगों को बताऊंगा। यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा है यमन, जो कि बॉर्डर शेयर करता है सऊदी के साथ एक साइड पे, और एक टाइम था सऊदी और यमन की फ़ाइट भी थी। फिर दूसरी साइड पे वो बॉर्डर शेयर करता है ओमान के साथ, जो कि जीसीसी स्टेट है, ठीक है। और ये जीसीसी के जितने भी स्टेट्स हैं इन सब का कहीं ना कहीं पे जो है ना बॉर्डर वो लगता है सी साइड को। यहाँ पे DUBAI यूएई आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे छोटा सा बहरीन है और उसके साथ यहाँ पे राइट साइड पे कतर। और आगे मैं आप लोगों को स्क्रॉल अप करके दिखाता हूँ, उधर बॉर्डर में कॉर्नर में कुवैत है ऊपर, और कुवैत दूसरी साइड पे बॉर्डर शेयर करता है इराक के साथ। यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा है कुवैत, ये कुवैत है, ठीक है। ये भी इतना कोई बड़ा सा नहीं, लेकिन ये भी इधर सी साइड को टच करता है और इस सी को पर्शियन गल्फ़ बोलते हैं। अच्छा, उसके बाद ये जितना बड़ा सारा है ये दरमियान में जितना भी ये सब एरिया सऊदी के पास है। सऊदी इतना बड़ा है जीसीसी में और बाकी सारे छोटे छोटे स्टेट्स हैं, और इनका जो हेड क्वार्टर है वो भी सऊदी में ही है। यहाँ पे फिर आपको जॉर्डन नज़र आता है, जो कि जीसीसी का स्टेट नहीं है, पार्ट नहीं है, ठीक है, जॉर्डन, और ये सब एरिया जॉर्डन का है। यहाँ पे साथ में छोटा सा इसराइल, और ये इसराइल के साथ यहाँ पे गाज़ा आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ठीक है, जहाँ पे इनका डिस्प्यूटेड एरिया है। और इस साइड पे भी इनका एक पार्ट है। आ, ये यहाँ पे स्क्रॉल मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये इनका आ, इसके साथ का ही है, ठीक है। इसको नॉर्थ सिनाई और साउथ सिनाई भी कहते हैं। इस साइड पे फिर आगे आप आ जाओ सीरिया वाली साइड पे, ठीक है। ये सीरिया आप लोगों को नज़र आ रहा है, और सीरिया के साथ मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पे लेबनान है, ठीक है, लेबनान यहाँ पे। और फिर इधर है इराक़, जो कि कुवैत को बॉर्डर शेयर करता है, ये इराक़ है। और इराक़ के साथ इस साइड पे ईरान आ जाता है, और ईरान भी बहुत बड़ा है, लेकिन ईरान भी अनफॉर्चुनेटली जीसीसी का पार्ट नहीं है। तो ये आप लोगों ने देखा कि जीसीसी मतलब ये एक एरिया है जिसमें कुछ कंट्रीज़ ने इत्तेहाद किया है, और जिन कंट्रीज़ ने इत्तेहाद किया है वो बहुत छोटे हैं लेकिन बड़े सक्सेसफुल हैं। जी जनाब, तो आप लोगों ने देख लिया आ, इनका मैप, इनके लोकेशंस जो जीसीसी स्टेट्स के हैं। जीसीसी स्टेट्स मतलब जीसीसी कंट्रीज़ जो हैं, गल्फ़ गल्फ़ के जो हैं। तो इसमें अब आप लोगों को ये मतलब गूगल अर्थ के थ्रू या गूगल मैप के थ्रू बताने का पर्पस क्या था कि देखो ये हैं, इसमें सऊदी सबसे बड़ा है, जो सीधी बात है जीसीसी के कंट्रीज़ में से, लेकिन इनका पूरा ये जो रीजन है आ, क्या बोलते हैं जिसको हमारे उसमें आ, मतलब ये जो अरब्स का जो ये एरिया है, ठीक है, क्योंकि इंडियन भी देख रहे होंगे, वो जो मैं उर्दू में बोलने लगा था वो आप लोगों को समझ नहीं आनी थी, ठीक है। बट ये जो एक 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 बंच है, इसमें यूएई बहुत छोटा है, बहरीन बहुत छोटा है, कुवैत बहुत छोटा है, कतर बहुत छोटा है। लेकिन इनका देखो कि इनका कितना पावा चलता है यार, मतलब इस एरिया में। और मज़े की बात यह है कि आप लोगों ने देखा कि इसराइल भी इस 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 रीजन में आता है, उसके साथ भी इन्होंने टाई अप्स कर लिए हैं। हमें तो as a Pakistani, as a Muslim हमें बुरा लग रहा होगा, लेकिन ये देखो कि एक स्टेट जिसको पाकिस्तानी पासपोर्ट के ऊपर बड़ा बड़ा सा लिखा हुआ है कि ये पासपोर्ट वैलिड है सिवाय इसराइल के, उसको भी इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। वाई? क्योंकि इनकी रीजन में वो आता है। अब ये मतलब इसराइल वाली बात मैं आगे आप, अब आप लोगों को एक्सप्लेन करके देना चाहता हूँ। देखो मैं लेक्चर नहीं दे रहा, मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ। जो चीज़ हमें नहीं थी पता और जो जो चीज़ें पता चल रही हैं वो मैं साथ में आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि उससे सोसाइटी में कुछ अगर पॉजिटिविटी आती है तो। अब और मज़े की बात यह है कि जो इंटरनेशनल कोड है वो यूएई का है प्लस नाइन सेवन वन और इसराइल का है प्लस नाइन सेवन टू। मतलब इस ये यूएई के बाद इसराइल का जो कोड अलॉट हुआ था या जो भी उसको समझो, उस पर एक सेपरेट वीडियो हम बनाएंगे, मैं उस पर प्लान कर रहा हूँ। खैर, अब इसमें देखो रिच कौन से कंट्रीज़ हैं इस पूरे रीजन में। रिच वो कंट्रीज़ हैं जो जीसीसी का काउंसिल का मतलब जो छः हैं, ठीक है, सऊदी, यूएई, ओमान और फिर बहरीन, कतर और कुवैत, ठीक है। ये छः कंट्रीज़ जो हैं ये आपकी रिच है और इनका होल्ड है। बहुत पहले एटीज़ में कुवैत का पंगा हुआ था इराक़ के साथ, तो मतलब इराक़ ने नो डाउट जो भी कहता, लेकिन अब देखो इराक़ का कुछ नामो निशान नहीं है। रिसेंटली चल रहा था यमन का सऊदी के साथ, उसमें यमन यूएई ने भी अपनी ट्रूप्स वगैरह मतलब आर्मी वगैरह भेजी थी। और जो मज़े की बात है जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये कि देखो इसराइल को इवन बहरीन पे एक्सेप्ट करने को रेडी है, इसके टाई अप्स हो गए हैं यूएई के और वो उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। अब ये बात करने का क्या पर्पज़ है कि हमारा जो रीजन है Pakistan का और इंडिया का, ये तो बहुत बड़े मतलब एक, एक, एक समझो जाइंट्स हैं। चलो Pakistan नहीं इंडिया तो है, उसके साथ अगर Pakistan का अच्छा टाई अप होता है, आ, देखो यूएई को अगर आप इंडोर्स करते हो और यूएई को अगर आप लेके चलते हो और यूएई जाना भी चाहते हो और गल्फ़ जाना चाहते हो और काफ़ी सारे लोग जा रहे हैं और जाते भी हैं, हम भी प्रमोट करते हैं, तो जो आपका नेबर है इंडिया, उसके साथ अच्छे टाइप्स करो। इंडिया को चाहिए, चलो इंडिया को नहीं ज़रूरत, हमें तो ज़रूरत है अच्छे टाइप्स की। आपके अपने रीजन में अच्छी चीज़ें उठ के आएंगी। अब ये चीज़ें जो मैं कह रहा हूँ ना, ये मतलब कहने से नहीं होते और इस पर बड़े टाइम लगता है, लेकिन एटलीस्ट एफर्ट्स तो स्टार्ट हो जाएं। अब आप देखो बहरीन कितना छोटा है, आपके लाहौर से छोटा है बहरीन, आपने देखा भी, ठीक है, मैंने गूगल अर्थ पे आप लोगों को दिखाया भी।
कि बहुत छोटा सा है। मतलब अगर लाहौर को इंडिपेंडेंट किया जाए <clears throat> इस जितना है बहरीन, और उसकी करेंसी देखो 400 प्लस पाकिस्तानी रुपीस के बराबर है उनका एक दिनार, इतना एक्सपेंसिव है। तो इन सारी बातों का पर्पस क्या है कि अगर आप यूनिटी के साथ चलते हो, यूनिटी अगर किसी एरिया, किसी स्टेट में, किसी जगह पे होती है तो वो ज़्यादा प्रोग्रेस करता है। नेक्स्ट मैं एक प्लान कर रहा हूँ, जो शेंजन स्टेट्स हैं, यूरोपियन यूनियन के जो शेंजन स्टेट्स हैं, अब यूरोपियन यूनियन में और शेंजन में थोड़ा बहुत फ़र्क है, वो फ़र्क भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। वो भी ऐसे एक दूसरे के साथ आसपास जुड़े हुए हैं, ठीक है। और ये खैर अब देखो यहाँ पे इराक का और ईरान का बहुत मतलब एक साइड पे ये पूरा ये जो मैंने बता दी ये अरबिक स्टेट्स और कंट्रीज़, दूसरी साइड पे क्योंकि सी के दूसरी साइड पे बॉर्डर के साथ साथ इराक और दूसरी साइड पे ईरान, वो उनका कुछ नामो निशान नहीं और और इराक में अनरेस्ट है, कहाँ की वजह से? अमेरिका की वजह से। और ईरान को वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे और ईरान को ग्रो नहीं करने दे रहे, या जो भी वो है न्यूक्लियर पावर जो उनका मतलब चल रहा है, तो वो हर जगह उंगली करता है, आपको करता है, मुझे करता है, खुद ठीक रहता है, हम डिस्टर्ब रहते हैं। तो मैं अब कोशिश करूँगा कि अपनी जॉब्स की जो मैं वीडियोस डालता हूँ उसके साथ साथ आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों को आज आज से पहले मुझे भी काफ़ी साल पहले पता नहीं था कि जीसीसी क्या है। जीसीसी बस नाम सुना था, मुझे लगता था सारे इजिप्ट, हालांकि इजिप्ट बहुत दूसरी साइड पे है, मतलब बीच में सी आता है, उस सी का नाम क्या है? रेड सी, ठीक है। रेड सी के इस साइड पे फिर इजिप्ट आता है, फिर ये सूडान, और फिर वो दूसरी साइड पे जाकर मोरक्को भी आता है। लेकिन मोरक्को की भी बड़ी एक्सेप्टेंस है और मोरक्को फ्यूचर में जी सी जीसीसी का पार्ट बनने जा रहा है। तो इन अलायंसेस का फ़ायदा होता है। ये अलायंसेस मतलब यूरोपियन यूनियन जो बने थे और यूरोपियन यूनियन का बड़ा होल्ड है, ठीक है, जीसीसी का बड़ा होल्ड है। ये अलायंसेस, ये यूनियंस किसी वजह से बनती हैं, आपको पर्सनल और म्यूचुअल बेनिफिट्स देखते हुए अलायंसेस बनानी पड़ती हैं और उनके हिसाब से चलना पड़ता है। अब मैं मतलब मेरी वीडियो के बाद ऐसे तो नहीं हुआ कि अलायंस बन जाएगा इंडिया का और पाकिस्तान का, लेकिन मैं अपनी कैपेसिटी में आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि देखो, अच्छा हाँ, दूसरी बात, इनका जो सबसे बड़ा जो स्टेक होल्डर है वो है सऊदी, ज्योग्राफिक वाइज भी है और मतलब इकॉनमी वाइज भी बड़ा स्टेबल है। बाकी कुवैत हो गया, बहरीन, ओमान भी सही है, मतलब सऊदी के बाद ओमान की बारी फिर आती है। तो अगर आप इन कंट्रीज़ की तरफ जाना भी चाहते हैं, ठीक है, और इधर कुछ कमाना भी चाहते हैं, उनके आपको डेमोग्राफिक्स और बायोग्राफिक्स, ये ज्योग्राफिक्स चीज़ों का पता होना चाहिए, आपको शऊर होना चाहिए। हमें नहीं था इन चीज़ों का, हमें लगता था बस यार गल्फ़ के कोई सींग है या कोई खुदा है जो चला रहा है, ठीक है। हालांकि अगर देखो, ये अभी आप मैंने आप लोगों को तो दिखाया तो नहीं है, ग्वादर भी फिर बीच में इधर यहाँ पे आ रहा है। पाकिस्तान बहुत बड़ा है, इंडिया बहुत बड़ा है, मतलब हम और ये हम सब लोग इनके पास जाके मुलाजिम मतलब एज ए मुलाजिम काम कर रहे होते हैं। और मज़े की बात यह कि इनके पास नेचुरल <laughs> कुछ भी नहीं, ना बारिश है नेचुरल, ना ग्रास है, ना कुछ, और इनका है क्यों जीसीसी। तो इत्तेहाद और काउंसिल्स आपको बहुत रिफ्लेक्ट करते हैं और बहुत रिस्पेक्ट करवाते हैं आपको आपकी फ्यूचर में। तो एनीवे नेक्स्ट वीडियो हम आ, कोशिश करेंगे एक शूट करें जो ये इनके इंटरनेशनल कोड्स होते हैं उसके लैंडलाइन के, लैंडलाइन के क्या मतलब फ़ोन पे क्या बोलते हैं, टेलीकम्युनिकेशन के, टेलीकम्युनिकेशन हाँ। और फिर शेंजन पे भी हम एक वीडियो बनाएंगे। तो अगर अभी तक channel subscribe नहीं किया तो channel subscribe करें, बेल आइकन दबा दें और subscribe करें channel को। तो फिर मिलते हैं किसी और टाइम एक और वीडियो के साथ। तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, बाय एंड टेक केयर।